Guys what's up I hope you are doing well I am Prithvi. तो आज हम डिस्कस करेंगे Junagadh रियासत के भारत में विलय के बारे में। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग history है Junagadh रियासत की। तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Junagadh रियासत इंडिया के Gujarat स्टेट में स्थित है और कराची से कुछ ही मीलों दूर स्थित थी। और जो Junagadh है, यहाँ के जो राजा थे वो मुस्लिम थे, जिनका नाम था मोहम्मद महाबत खान। मोहम्मद महाबत खान बहुत ही इंटरेस्टिंग पर्सन है और इनके दो शौक़ थे। पहला था कि ये जो है कुत्तों को पालने के बहुत शौकीन थे और ये कुत्तों से अपने बच्चों से भी ज़्यादा प्यार करते थे। और स्टोरी लाइन अब कहती है कि इन्होंने अपने कुत्तों की शादी करवाई थी, जिसमें इन्होंने तीन लाख रुपए खर्च किए थे। आप सोच सकते हो उस दौर में तीन लाख रुपए कितने हुआ करते थे। मेरे हिसाब से इन्होंने अपने कुत्तों की शादी बहुत ही धूमधाम से करवाई होगी। और दूसरा था कि ये डांस को लेकर बहुत ही पैशनेटेड थे। और जो कथक नृत्य है ना, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कथक जो है हमारे किस स्टेट का नृत्य है। तो जो कथक नृत्य है उसके मतलब एक्सपर्ट थे महावत खान। और Junagadh रियासत के जो दीवान थे या मंत्री थे वो थे शाहनवाज भुट्टो। भुट्टो फैमिली से शायद आप लोग अवगत होंगे, अगर नहीं हो हैं तो मैं आपको कुछ बता देता हूँ भुट्टो फैमिली के बारे में। शाहनवाज भुट्टो के बेटे बेटे होते हैं जुल्फ़िकार भुट्टो। जुल्फ़िकार भुट्टो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बनते हैं और कुछ टाइम बाद जो है पाकिस्तान में उन्हें फांसी की सज़ा सुना दी जाती है। फिर जुल्फ़िकार भुट्टो की बेटी होती है बेनज़ीर भुट्टो। आप जुल्फ़िकार भुट्टो की बेटी गई है या शाहनवाज भुट्टो की पोती गई है, वो होती है जुल्फ़िकार भुट्टो, सॉरी बेनज़ीर भुट्टो। बेनज़ीर भुट्टो भी पाकिस्तान की प्रधानमंत्री रहती है और उन्नीस सौ तिरानवे के आसपास, I am not sure but मुझे थोड़ा थोड़ा याद है कि उन्नीस सौ तिरानवे के आसपास जो बेनज़ीर भुट्टो थी वे पाकिस्तान में रैली निकाल रही थी, तो उसी रैली में बेनज़ीर भुट्टो पर अटैक हो जाता है और वहाँ पर वो मारी जाती है। तो जो शाहनवाज भुट्टो थे ये Junagadh के दीवान थे या मंत्री थे, और जो वहाँ का नवाब था वो डांस नृत्य अपने और अपने कुत्तों में लीन रहता था। तो जो पावरफुल पर्सन थे तो वो Junagadh के नवाब सॉरी दीवान ही थे या मंत्री थे शाहनवाज भुट्टो। और शाहनवाज भुट्टो की इच्छा थी कि कि वो Junagadh को जो है वो पाकिस्तान में शामिल करें। मतलब शाहनवाज भुट्टो चाहते थे कि Junagadh जो है वो पाकिस्तान का पार्ट बने, ना कि इंडिया का। और इसके लिए वो सॉरी शाहनवाज भुट्टो जो है वो मोहम्मद अली जिन्ना को संदेश पहुंचाते हैं कि जनाब देखिए कि हम Junagadh को जो है वो पाकिस्तान में शामिल करना चाहते हैं, तो आप जो है हमारी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करिए। और इस बात का पता सरदार पटेल और जवाहरलाल नेहरू जी को बहुत लेट लगता है, मतलब सतारह अगस्त को उनको पता लगता है। और जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी है वो कहते हैं कि जो जीना है ना उनको Junagadh में जो है कोई इंटरेस्ट नहीं है, और जो महावत खान है उनकी जो मांग है वो उनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो होता क्या है कि मतलब पूरा जस्ट उल्टा होता है इसका। तेरह सितंबर को मोहम्मद अली जिन्ना शाहनवाज भुट्टो की इस मांग को एक्सेप्ट कर लेते हैं और साथ ही साथ वो Junagadh को कुछ पैसे सेंड करते हैं। आपको पता होगा कि जो Junagadh है ना, आप देख भी सकते हो कि Junagadh कोई लैंडलॉक princely state नहीं है, ये जो है तट में खुलती है, मतलब इसका अपना भी तट है, मतलब समुद्री तट है। तो जो मोहम्मद अली जिन्ना है ना, इन्होंने पैसे दिए कि आप जो है अपने जो अपनी princely state में जो है एक पोर्ट डेवलप करिए और साथ ही साथ जो है कुछ हथियार भी सेंड किए Junagadh के लिए। जब पटेल साहब को इन सब का पता चलता है तो पटेल साहब जो है जल्द से जल्द बीपी मेनन साहब को Junagadh के लिए रवाना कर देते हैं। बीपी मेनन साहब जो है Junagadh पहुंचते हैं और वहाँ के नवाब से मिलने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपको पता है कि जो जो शाहनवाज भुट्टो है ना, ये इनको नवाब से मिलने नहीं देते हैं। मतलब बीपी मेनन साहब को जो है बाहर से ही वापस भेज दिया जाता है और मेनन साहब को के हाथों में कोई सफलता नहीं लगती। तो क्या होता है कि मेनन साहब वापस आ जाते हैं और और वहीं पर Junagadh के दो क्षेत्र हैं, मंगलोर और बाबरियाबाड़। मंगलोर और बाबरियाबाड़ ने अपने, अपना फैसला लिया कि मतलब मंगलोर और बाबरियाबाड़ ने फैसला लिया कि वो जो है वो भारत में शामिल होंगे। और जिस, जैसे इसकी खबर जो है नवाब और दीवान को पड़ती है Junagadh के, तो वो क्या करते हैं कि यहाँ पर अपनी सेना भेज देते हैं और उनकी सेना जो है मंगलौर और बाबरियाबाड़ पर अपना अधिकार या अपना कब्ज़ा कर लेती है। और इन सबको देखते हुए पूरे Junagadh के जो लोग हैं वो प्रोटेस्ट करना शुरू कर देते हैं। और इससे जो महावत खान है, मंगलौर के जो राजा, सॉरी मंगलौर बोला, Junagadh के जो राजा हैं महावत खान, वो नर्वस हो जाते हैं, वो डर जाते हैं कि यहाँ पर लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। साथ ही साथ जो है पटेल वहाँ से अपनी सेना जो है वो Gujarat के लिए भेज दिया है, या Junagadh के लिए, मैं Gujarat बोल रहा हूँ, Junagadh के लिए उन्होंने अपनी सेना रवाना कर दिया है। तो इन सब के डर में देखो होता क्या है कि जब कोई किसी की फैमिली ख़तरे में हो या किसी की फैमिली जो है वो मुसीबत में हो तो वो अपने बीवी बच्चों को कभी नहीं छोड़ता। लेकिन यहाँ पर जस्ट उल्टा होता है कि महावत खान क्या करता है कि अपने बीवी बच्चों को छोड़कर, अपने बीवी बच्चों को Junagadh में ही छोड़ के अपने कुत्तों को साथ लेकर जो है वो पाकिस्तान चला जाता है। और अब बचता है Junagadh में शाहनवाज भुट्टो। शाहनवाज भुट्टो जो है वो मोहम्मद अली जिन्ना को संदेश भेजते हैं, ठीक है, उनसे गुहार लगाते हैं कि देखिए जनाब, जो इंडिया की सेना है वो धीरे धीरे Junagadh की ओर बढ़ रही है और यहाँ के लोगों ने भी प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट कर दिया है। तो आपसे हमारी विनती है, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी सेना जो है इंडिया, सॉरी Junagadh में भेजिए, ठीक है, और हमें बचाइए। बट जो मोहम्मद अली जिन्ना की तरफ से कोई जो है वो रिस्पॉन्स नहीं आता। साथ साथ जो जो मोहम्मद अली जिन्ना है ना, उनको ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था Junagadh में, पटेल साहब को भी ये पता था, बट जो मोहम्मद अली जिन्ना है ना, तो वो रिस्क में जो है उन्होंने कर दिया था कि रिस्क भी क्या, मतलब इंडिया को जेल्स फील करवाने के लिए इन्होंने Junagadh को एक्सेप्ट कर लिया था। तो होता क्या है कि मोहम्मद अली जिन्ना की कोई का कोई रिस्पॉन्स नहीं आता और उसके बाद बनर्जी भुट्टो, सॉरी शाहनवाज भुट्टो माँ को पता चल जाता है कि अब जो है वो Junagadh गया हाथ से, ठीक है। तो उसके बाद जो शाहनवाज भुट्टो है ये पटेल से मिलते हैं और उनको कहते हैं कि हम जो है वो Junagadh को इंडिया में मिलाने के लिए राजी हो गए हैं या हम इंडिया में जो है Junagadh को मिलाना चाहते हैं। तो पटेल साहब जो है इनको मना कर देते हैं कि अब जो है हम खुद जो है Junagadh को इंडिया में शामिल करेंगे। तो जब Junagadh में रेफरेंडम करवाया जाता है तो वहाँ के लोगों के द्वारा मतलब जीरो मत से जो है Junagadh भारत में शामिल होता है। मतलब कोई भी नहीं चाहता था कि वो Junagadh जो है वो पाकिस्तान में शामिल हो। तो इस तरह से फिर Junagadh जो है वो भारत का पार्ट बन जाता है, मतलब भारत में शामिल हो जाता है। तो गाइस ये था Junagadh का भारत में विलय। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि हैदराबाद को भारत में कैसे शामिल किया गया, क्योंकि हैदराबाद जो है वो बहुत रिच princely state थी। तो इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।